गुड मॉर्निंग आज फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Focus On Education में। मैं एजुकेटर आप सबके लिए G.S का एक टॉपिक लेके आई हूँ, जिसमें कि हम ज्वार और भाटा की स्थिति को समझ रहे हैं। ज्वार और भाटा की स्थिति को हम काफ़ी हद तक समझ लिए हैं, चलिए उसे आगे कंटिन्यू करते हैं। हमने अपने प्रीवियस वीडियो में जान लिया है कि एक दिन में दो ज्वार और दो भाटे आते हैं, ठीक है। एक ही बिंदु पर वापस ज्वार कब आता है? एक ही बिंदु पर जो वापस ज्वार आता है उसका अंतर कितना होता है? उसका अंतर होता है 24 घंटे 52 मिनट का अंतर होता है, ठीक है एस्पिरेंट। फिर नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि दो ज्वार के बीच में कितने का अंतर होता है? 12 घंटे 26 मिनट का। दो भाटे के बीच में कितने का अंतर होता है? 12 घंटे 26 मिनट का। अगर एक ज्वार इस बिंदु पर आया है तो दूसरा ज्वार आने में कितना समय लगेगा? 12 घंटे 26 मिनट। एक ज्वार आया उसके बाद भाटा कब आएगा के बीच का अंतर क्या होता है? 6 घंटे 13 मिनट का अंतर होता है। अब हम इस स्थिति को देख रहे हैं। हमने इस स्थिति को अपने प्रीवियस वीडियो में समझ लिया था। इस स्थिति को क्या कहते हैं? इस स्थिति को कहते हैं आपका चंद्र ग्रहण, ठीक है। और इस स्थिति को क्या कहते हैं? सूर्य ग्रहण, जिसे कि फुल मून कहते हैं, ठीक। ये एक लीनियर लाइन है, एक ही सीधी रेखा में है और यह जो कंडीशन बनती है इसे अपोजिशन कहते हैं। अपोजिशन का अर्थ क्या होता है? अपोजिशन हमने प्रीवियस वीडियो में समझा था, इसे हिंदी में वियुक्त कहते हैं। वियुक्ति का अर्थ क्या है हम शॉर्ट में समझते हैं। वियुक्ति का अर्थ होता है सूर्य से चंद्रमा का दूर हो जाना या विमुख हो जाना। नेक्स्ट जो लाइन, जो कंडीशन है चंद्रमा, पृथ्वी और सूर्य की, सॉरी पृथ्वी की, यह कंडीशन बनती है, यह है आपकी सूर्य ग्रहण की, जिसे कि हम न्यू मून के नाम से जानते हैं। यह भी एक सीधी रेखा में होती है और इसे, इस जो लाइन बन गई इसे कहते हैं कंजंक्शन, जिसे कि हमने हिंदी में जा, हिंदी में कहते हैं वियुक्ति, ठीक है। वियुक्ति क्या होती है? यह होती है कि चंद्रमा का सूर्य के समक्ष आ जाना, यानी उसके पास हो जाना, उसके साथ संयोजन हो जाना। जो टाइडोलॉजिस्ट होते हैं, टाइडोलॉजिस्ट कौन है? वह लोग हैं जो कि Tide का अध्ययन करते हैं। इनके अनुसार ज्वार और भाटा सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण दोनों में ही उच्च ऊंचा ज्वार और भाटा आता है, ठीक है। अगर लेकिन फिर भी आपके एग्जाम में ये पूछ दे कि सूर्य ग्रहण में ज़्यादा प्रभावशाली ज्वार आएगा या आपका चंद्र ग्रहण में, तो आपका उत्तर होना चाहिए सूर्य ग्रहण में। क्यों? क्योंकि सूर्य का पाँच प्रतिशत और चंद्रमा का ग्यारह प्रतिशत गुरुत्वीय बल सीधे सीधे पृथ्वी से लगता है, इसलिए ज़्यादा प्रभावशाली आएगा, लेकिन दोनों ही प्रभावशाली होता है। नेक्स्ट एक पॉइंट आता है एम्फीड्रोमिक पॉइंट। यह क्या होता है एम्फीड्रोमिक पॉइंट? यह होता है ज्वार का सबसे ऊंचा बिंदु, यानी आपकी पृथ्वी 71 प्रतिशत भाग जो है वो जल से भरा हुआ है। जब ज्वार आता है, हमने देखा है कि जल का ऊपर उठ जाना यानी सागर से ऊपर उठ जाना ज्वार कहलाता है। तो ज्वार का जो सबसे उच्चतम बिंदु होगा, जैसे ये पॉइंट अगर सबसे उच्चतम है, मान के ये ए है, तो इसी को क्या कहते हैं, ये यही कहलाता है एम्फीड्रोमिक पॉइंट। यह बिंदु जो होता है वो पश्चिम से पूरब की ओर चलता है। क्यों? क्योंकि हमारी पृथ्वी भी तो पश्चिम से पूरब की ओर सन का चक्कर लगाती है, ठीक है। और यह जो पॉइंट है ये आपके एग्जाम में पूछ सकता है कि यह किससे संबंधित है, तो ये ज्वार से संबंधित है। अब हम उसके प्रकारों पर ध्यान देंगे। पहला पॉइंट है हमारा दीर्घ या उच्च ज्वार, जैसे कि स्प्रिंग Tide कहते हैं। यह कब आता है? अमावस्या एवं पूर्णिमा के समय सामान्य ज्वार से बीस प्रतिशत अधिक प्रभावशाली ज्वार आना, ठीक है, बीस ट्वेंटी परसेंट अधिक प्रभावशाली ज्वार आता है अमावस, पूर्णिमा या फिर सूर्यग्रहण चंद्रग्रहण में। हर पूर्णिमा या हर अमावस्या में चंद्रग्रहण या सूर्यग्रहण लगे ऐसा नहीं है। क्यों? क्योंकि ये एक सीधी रेखा में हो सकते हैं पर एक तल पे नहीं, ठीक है। फिर दूसरा है कि लघु या निम्न ज्वार, जिसे कि निप Tide कहते हैं। जब सूर्य जो है वो पृथ्वी और चंद्रमा के साथ समकोण बनाए तो सामान्य ज्वार से 20% कम प्रभावशाली ज्वार आता है। जैसे कि यह हमारा सन हो गया और ये हमारी पृथ्वी हो गई, ठीक है, और यहाँ पे आपका मून हो गया। तो ये क्या कर रहा है, ये एक समकोण यानी राइट एंगल बना रहा है। जब राइट एंगल की स्थिति आए तो उस समय क्या होगा, उस समय आपका लघु या निम्न ज्वार आएगा। क्यों? क्योंकि जो इनका गुरुत्वीय बल है वो बट जाता है इस वजह से, ठीक। नेक्स्ट जो टाइप होती है हमारे ज्वार भाटा की, वो होती है प्रत्यक्ष ज्वार, जिसे कि डायरेक्ट Tide कहते हैं। यह कब आता है? यह आता है सूर्य और चंद्रमा के गुरुत्वीय बल के कारण, ठीक। हमने जाना कि सूर्य का पाँच प्रतिशत और चंद्रमा का ग्यारह प्रतिशत गुरुत्वीय बल से क्या आता है? ज्वार आता है। तो उसकी वजह से जो ज्वार आया वो क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा प्रत्यक्ष ज्वार। और अप्रत्यक्ष ज्वार क्या होता है? अप्रत्यक्ष ज्वार यानी इनडायरेक्ट इनडायरेक्ट Tide पृथ्वी के अपकेंद्र या सामान्य केंद्र बल के कारण, जिसे आभासीय केंद्र भी कहते हैं, आभासीय गुरुत्वीय बल के कारण अप्रत्यक्ष ज्वार आता है। हमने इसे पढ़ लिया है। और सामान्य अपकेंद्र बल यानी आभासीय बल पृथ्वी के किस पार्ट में होता है? यह होता है आपका मेंटल में, ठीक है। अगर पृथ्वी को क्रस्ट, मेंटल और कोर में डिवाइड करें तो ये मेंटल में पाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है विषुवत रेखीय ज्वार। जब चंद्रमा पृथ्वी के पृथ्वी के विषुवतीय रेखा के पास से होकर गुजरता है तब विषुवत रेखा ज्वार आता है। और अयनातन ज्वार क्या होता है? जब चंद्रमा पृथ्वी के कर्क या मकर रेखा से होकर गुजरता है तो अयनातन ज्वार आता है। इसका अर्थ क्या है? पृथ्वी को दो पार्टों में भाग देने वाली वह रेखा जो पृथ्वी के मध्य से गुजरती है उसे विषुवत रेखा, जिसे कि जीरो डिग्री से सिंबलाइज किया जाता है, उसे कहते हैं, ठीक है। और पृथ्वी अपने अक्ष पर सेवन साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है, तो साढ़े तेईस डिग्री साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में और साढ़े तेईस डिग्री आपका दक्षिण में। इसे कर्क रेखा, ठीक है, और इसे मकर रेखा कहते हैं। जब चंद्रमा, जब आपका चंद्रमा विषुवत रेखा के प्रभाव में आता है, यानी विषुवत रेखा के पास से गुजरता है, तो विषुवतीय रेखा ज्वार आता है। और जब चंद्रमा कर्क और मकर रेखा के के पास से गुजरता है तो अयनातन ज्वार आता है। नेक्स्ट ज्वार का टाइप है अप भूज्वार, जिसे एपोजी कहते हैं। यह क्या है? जब सूर्य पृथ्वी से दूर हो जाता है तो उसे अपभूज्वार कहते हैं, अपभूज्वार आता है इस समय। दूसरा है अप उप भूज्वार, जिसे पेरिगी Tide कहते हैं। जब सूर्य पृथ्वी के पास से होकर गुजरे तब जो ज्वार आए तो उसे अप भूज्वार कहते हैं। इसको हम ग्राफ के माध्यम से समझते हैं। हमारी हमारी हमारा सूर्य और हमारी जो पृथ्वी है वह सूर्य का दीर्घवृत्ताकार में चक्कर लगाती है।
ठीक है, पृथ्वी से सूर्य की जो सबसे ज़्यादा दूर, दूरी होती है, ठीक है, जब जो सबसे ज़्यादा दूर जब जिस समय होता है उस समय, उस समय को क्या बोलते हैं? उस समय को बोलते हैं आपका अप सौर्य। इसे इंग्लिश में क्या कहते हैं? इसे कहते हैं एफिलॉन। और वह स्थिति जो सबसे पास होता है, जब पृथ्वी सूर्य के सबसे नज़दीक से गुजरता है, इस बिंदु को क्या कहते हैं? इस बिंदु को कहते हैं उप सौर्य। इसे इंग्लिश में क्या कहते हैं? इसे कहते हैं पेरीहीलॉन। ठीक, इस समय ये स्थिति कब बनती है? ये बनती है आपकी तीन जनवरी को। और जो अपसौर है ये तो अभी हाल ही में गुजरा है चार जुलाई को। ठीक, तो इस स्थिति में जब हमारी पृथ्वी चक्कर लगाते समय जब इस कंडीशन में आती है, तब जो ज्वार उत्पन्न होता है उसे अपभूज्वार और उपभूज्वार कहते हैं। I hope student आपको यह कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा ज्वार और भाटा को। इससे ज़्यादा ज्वार और भाटा से कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। I hope आप मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। Thank you aspirant.